जय हिंद मेरे होने वाले भारतीय सेना के वीर जवानों। 8 बज चुके हैं, जैसे कि आप सभी को पता है हर शाम 8 बजे आप लोगों के लिए आपका फौजी सर लाइव क्लास लेता है। आज जो बच्चे 45 प्लस मारेगा क्वेश्चन, उनका फौज में सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता। मैं दावा के साथ आज बोलता हूं मेरे भाई, क्योंकि आज मैंने सिलेक्ट ही किया है 50 क्वेश्चन इस हिसाब से जो आपके आने वाले टाइम में आर्मी के एग्जाम में पूछे जाने का बिल्कुल उसी सेम लेवल का चूज़ किया। जो भी बच्चे 45 प्लस आज मार दिए, मान के चलना आप लोगों को भाई फौज की वर्दी मिल जाएगा मेरे भाई। तो यार आज का सेशन कमाल का होगा। तो आज का सेशन हम शुरू करते हैं, पूरे 50 क्वेश्चन का टेस्ट लगाएंगे आज, और जो भी बंदे 45 प्लस मारोगे मान के चलना आपका सिलेक्शन हो चुका है मेरे भाई, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले सारे बंदे भाई लाइव चैट में जय हिंद लिखिए, सारे बंदे जय हिंद लिखिए, और स्टार्ट होने से पहले हर एक बंदे लाइक कर दो, हर एक बंदे लाइक होना चाहिए मेरे भाई, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम आज की फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि as per Indian constitute who is the first citizen of our country, यानी कि भारत के संविधान के अनुसार हमारा देश का पहला नागरिक कौन है आपको बताना है। तो होगा भाई प्रेसिडेंट, यानी कि राष्ट्रपति होगा। एक नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन बी होगा। तो बढ़ते हैं हम 2 नंबर क्वेश्चन की ओर। 2 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि in which state Sundarban delta are located, यानी कि सुंदरबन डेल्टा जो है वो किस राज्य में स्थित है। तो होगा भाई वेस्ट बंगाल, यानी कि पश्चिम बंगाल में स्थित है। ऑप्शन बी होगा 2 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 3 नंबर क्वेश्चन की ओर। 3 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what term is given to the boundary line of China and India, यानी कि चीन और भारत के सीमा रेखा को क्या कहा जाता है आपको बताना है। तो होगा भाई मैकमोहन लाइन कहा जाता है, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच के लाइन को जो है रेड क्लिप और येलो सी भी कहा जाता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 4 नंबर क्वेश्चन की ओर। 4 नंबर क्वेश्चन में बहुत बार करवा चुका हूँ और बहुत ज़्यादा चांस है आपके आर्मी के एग्जाम में आने का इस साल। 4 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Jallianwala Bagh massacre took place in which year, यानी कि जालियांवाला बाग हत्याकांड जो है वो कौन से साल को हुआ था और कहाँ हुआ था, ये भी याद रखना, ठीक है। 1919 में हुआ था, पंजाब के अमृतसर में हुआ था, ठीक है, इसका ध्यान रखना। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि यूएनओ का स्थापना कहाँ हुआ था, तो यूएनओ का स्थापना जो हुआ था वो 1945 में हुआ था, 24 अक्टूबर 1945। और एनसीसी का स्थापना जो हुआ था वो 1948 को हुआ था, यानी 1948 को हुआ था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 5 नंबर क्वेश्चन की ओर। 5 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि in which state Sriharikota Satish Dhawan space centre situated, यानी कि श्रीहरिकोटा सतीश धवन स्पेस सेंटर किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। तो होगा भाई आंध्र प्रदेश, यानी कि ऑप्शन बी होगा 5 नंबर क्वेश्चन की राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 6 नंबर क्वेश्चन की ओर। 6 नंबर क्वेश्चन पूछा है the budget of a state under president rule is pass by, यानी कि राष्ट्रपति शासन के अधीन राज्य का बजट पेश किया जाता है, तो होगा भाई पार्लियामेंट होगा, यानी कि संसद, यानी कि ऑप्शन सी होगा 6 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 7 नंबर क्वेश्चन की ओर। 7 नंबर क्वेश्चन पूछा Rowlatt Act was passed by which governor general, यानी कि राउलट एक्ट जो है वो किस गवर्नर जनरल के द्वारा पास किया गया था, तो होगा भाई Option A Lord Chelmsford, यानी कि ऑप्शन ए होगा 7 नंबर क्वेश्चन की राइट आंसर। और अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि भारत का पहला वाइसरॉय कौन था, ब्रिटिश वाइसरॉय जो था वो लॉर्ड कैनिंग था। और किसके अधीन पे भारत का राजधानी जो है वो कोलकाता से दिल्ली किया गया था, तो होगा भाई लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था। कब हुआ था? 12 दिसंबर 1911 साल में हुआ था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 8 नंबर क्वेश्चन की ओर। 8 नंबर क्वेश्चन पूछा है the president of India can nominate how many member to the Rajya Sabha, यानी कि भारत के राष्ट्रपति कितने सदस्यों को राज्यसभा के लिए नॉमिनेट कर सकता है, तो होगा भाई ऑप्शन सी 12 होगा, ठीक है। लोकसभा के लिए 2 होता है और हमारे फंडामेंटल राइट जो होता है वो 6 होता है, ठीक है, यानी कि मौलिक अधिकार 6 होता है, इसका ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं हम 9 नंबर क्वेश्चन की ओर। 9 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि वेयर इन इंडिया मतलब लिग्नाइट फाउंड is absent, मतलब सबसे ज़्यादा बहुमात्रा में कहाँ पाया जाता है लिग्नाइट, तो होगा भाई तमिलनाडु, यानी कि ऑप्शन डी होगा 9 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 10 नंबर क्वेश्चन की ओर। 10 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि first general election was start in 1951 and complete in, यानी कि पहला आम चुनाव जो हुआ था वो 1991 में हुआ था, 91 में शुरू हुआ था और ये ख़त्म किस वर्ष को हुआ था आपको बताना है, तो होगा भाई 1952, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा 10 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई, ठीक है। तो 11 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following is not related with UNESCO, यानी कि निम्न में से कौन सा जो है वो यूनेस्को के साथ संबंधित नहीं है, तो यूनेस्को के साथ संबंधित जो नहीं है वो बिजनेस होगा, ठीक है। और यूनेस्को के साथ संबंधित लेबर, एजुकेशन, कल्चर, ये सारा यूनेस्को के साथ संबंधित है, पर बिजनेस जो है वो नहीं है, ठीक है। और भी बहुत सारा चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, जैसे लिटरेचर ही हो गया, टेक्निकल ट्रेनिंग हो गया, एजुकेशन हो गया, ठीक है, और साइंस हो गया, प्रोग्रामिंग हो गया, बहुत सारा चीज़ होता है पर बिजनेस नहीं होता है। तो बढ़ते हैं हम 12 नंबर क्वेश्चन की ओर। 12 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who is author of epic Meghdoot, यानी कि मेघदूत पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। तो मेघदूत पुस्तक के लेखक जो होगा वो कालिदास होगा, ठीक है। और कालिदास का रघुवंशा भी कालिदास का है, वाल्मीकि ने जो लिखा था वो रामायण लिखा था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम 13 नंबर क्वेश्चन। और तुलसीदास ने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, तुलसीदास ने जो लिखा था वो हुमायूं चालीसा लिखा था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं हम 13 नंबर क्वेश्चन की ओर। 13 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि in which state Farakka bridge situated, यानी कि फरक्का बांध किस राज्य में स्थित है, तो फरक्का बांध जो है वो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 14 नंबर क्वेश्चन की ओर। 14 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि where is the capital of Arunachal Pradesh. मैं बोलता हूँ भाई राज्य भारत के राज्य की राजधानी आप याद करना, और खास करके नॉर्थ ईस्ट साइड को, ठीक है। तो देखो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी जो है वो ईटानगर है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और कोहिमा जो है वो नागालैंड की राजधानी है। तो बढ़ते हैं हम 15 नंबर क्वेश्चन की ओर। 15 नंबर क्वेश्चन पूछा the first बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से जरूर कर लेना, ठीक है। तो ये कौन से साल को स्टार्ट हुआ था आपको बताना है। तो जनगणना जो पहला स्टार्ट हुआ था, ठीक है, वो हुआ था 1872 में हुआ था, ठीक है। और किसने किया था मैंने पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। तो यार हर वीडियो आपको देखना बेहद ज़रूरी होता है क्योंकि वहाँ से ही सारा क्वेश्चन बनता है मेरे भाई, ठीक है। यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा 15 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 16 नंबर क्वेश्चन की। 16 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when was ISRO establish, यानी कि इसरो का स्थापना कब हुआ था। तो इसरो का स्थापना जो हुआ था वो 1969 में हुआ था। और राकेश शर्मा जो गया था स्पेस में वो कौन से साल को गया था, वो होगा भाई 1984 साल में गया था। और देखो आर्यभट्ट जो फर्स्ट सैटेलाइट है भारत का वो कब छोड़ा गया था, तो होगा भाई 1975 में, ठीक है, इसका ध्यान रख लो। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 17 नंबर क्वेश्चन की। 17 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि where is the biggest meteorological laboratory located in India, यानी कि भारत में सबसे बड़ा मेट्रोलॉजिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है, तो होगा भाई पुणे में होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा 17 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 18 नंबर क्वेश्चन की ओर। 18 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who is fifth president of India, यानी कि भारत का पांचवीं राष्ट्रपति कौन है, तो होगा भाई जाकिर हुसैन होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं हम 19 नंबर क्वेश्चन की ओर। 19 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is the capital of Orissa, Orissa की राजधानी क्या है, तो उड़ीसा की राजधानी जो होगा वो भुवनेश्वर होगा। नागालैंड कोहिमा होता है, ठीक है, शिलोंग मेघालय होता है, मणिपुर इम्फाल होता है, ठीक है, इसका ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं 20 नंबर क्वेश्चन की ओर। 20 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, Almatti situated on which river, यानी कि अलमेती किस नदी पर स्थित है, तो होगा भाई ऑप्शन डी कृष्णा नदी पे, ठीक है। और ये कहाँ पे स्थित है, तो ये होगा भाई कर्नाटका में स्थित है, ठीक है। तो बढ़ते हैं 21 नंबर क्वेश्चन की ओर। 21 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि इनकलाब जिंदाबाद slogan was given by, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसके द्वारा दिया गया था, तो होगा भाई भगत सिंह, यानी कि ऑप्शन ए होगा 21 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 22 नंबर क्वेश्चन की ओर। 22 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following state has the lowest literacy rate among women in India, यानी कि भारत के किस राज्य में महिला के साक्षरता का हार सबसे कम है, तो होगा भाई बिहार में होता है, यानी कि ऑप्शन सी होगा। तो बढ़ते हैं हम 23 नंबर क्वेश्चन की ओर। 23 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who was the second prime minister of India, यानी कि भारत का दूसरे राष्ट्र मतलब प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री कौन था, तो होगा भाई लाल बहादुर शास्त्री, यानी कि ऑप्शन डी होगा 23 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 24 नंबर क्वेश्चन की ओर। 24 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which was the first satellite launch by India, यानी कि भारत के द्वारा पहला सैटेलाइट कौन सा लॉन्च किया गया था। जैसे कि मैं अभी थोड़ी देर पहले बोला, इसीलिए मैं ऑप्शन वाइज डिस्कस करता हूँ ताकि आपका एक क्वेश्चन से 4-5 क्वेश्चन बन जाता है मेरे भाई, ठीक है। तो होगा आर्यभट्ट 1975 में, यानी कि ऑप्शन बी होगा 24 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 25 नंबर क्वेश्चन की ओर। 25 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which material was not known to Indus valley people, यानी कि इंडस वैली के लोग जो है वो मतलब कौन से धातु का उपयोग जो है वो इंदस वैली के लोग नहीं जानता था, तो होगा भाई आयरन, यानी कि ऑप्शन सी होगा 25 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 26 नंबर क्वेश्चन की। 26 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Sukhna lake situated on which river, Sukhna झील किस किस राज्य में है, तो होगा भाई ऑप्शन डी चंडीगढ़ में होगा, ठीक है। और देखो सांबर लेक जो होता है पुष्कर सांबर लेक राजस्थान में है, लोकताल लेक मणिपुर में है और उत्तराखंड में भीमताल लेक, ठीक है, इसका ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं हम 27 नंबर क्वेश्चन की। 27 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when is international yoga day celebrate, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस कब मनाया जाता है, तो होगा भाई 21 जून को, ठीक है। 10 दिसंबर को ह्यूमन राइट डे यानी कि मानव अधिकारी दिवस, 1 दिसंबर को एड्स डे होता है और 28 फरवरी को साइंस डे होता है, ठीक है। तो 28 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what was NITI Aayog establish, यानी sorry when was NITI Aayog establish, तो नीति आयोग का स्थापना कब हुआ था, तो नीति आयोग का स्थापना जो हुआ था वो 2015 में हुआ था 1 जनवरी के, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा 28 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 29 नंबर क्वेश्चन की ओर। 29 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि टाइगर वुड्स जो है वो किस खेल के साथ संबंधित है, तो टाइगर वुड्स जो होगा सॉरी टाइगर वुड्स जो होता है वो गोल्फ खेल के साथ संबंधित है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। टाइगर वुड्स बहुत बड़ा गोल्फ के मतलब गोल्फ का प्लेयर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अजीत वाडकर जो है वो क्रिकेट का होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम 30 नंबर क्वेश्चन की ओर। 30 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि battle of Madras was fight in which year, तो मद्रास की लड़ाई कब हुआ था, तो वो हुआ था भाई 9 सितंबर 1746 को हुआ था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और दूसरा पानीपत जो हुआ था, पानीपत की लड़ाई 5 नवंबर 1556 में हुआ था। तीसरा पानीपत का लड़ाई जो हुआ था वो 14 जनवरी 1761 में हुआ था। और पलासी का युद्ध हुआ था 13 जून 1797 में हुआ था, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 31 नंबर क्वेश्चन की ओर। 31 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which is the second longest river of world, यानी कि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा नदी कौन सा है, तो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा नदी जो होता है वो अमेजन होता है, पहला नदी होता है, पहला बड़ा होता है नील होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 32 नंबर क्वेश्चन की ओर। 32 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following pair about the large मतलब लार्जेस्ट प्रोड्यूस इन रॉन्ग, यानी कि निम्न में से कौन सा जोड़ी जो है वो सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस में रॉन्ग यानी कि गलत है आपको बता रहे हैं, तो हो जाएगा ऑप्शन सी राजस्थान कॉपर, यानी कि ये ऑप्शन सी गलत होगा और ऑप्शन ए बी और डी ये तीनों को आपको याद करना है मेरे भाई, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 35 नंबर क्वेश्चन की ओर। और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आ रहा है मेरे भाई तो जल्दी से जल्दी लाइक दबाते रहो मेरे भाई, क्योंकि आपके एक एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। हर एक बंदा एक एक लाइक कर दो, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 34 नंबर क्वेश्चन की ओर। 34 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following pair of the मतलब wild life sanctuary is wrong, यानी कि निम्न में से कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये गलत है आपको बताना है। तो इस तरह का क्वेश्चन का जो आंसर राइट होगा उसको छोड़ के बाकी याद करना है, ठीक है। तो ऑप्शन डी जो होता है जैसे होता है ये गलत होगा, ठीक है। घाना जो होता है वो बर्ड के लिए फेमस होता है, तो ऑप्शन डी को छोड़ के ऑप्शन ए बी सी ये तीनों को याद रखना है, ठीक है यार। ऑप्शन डी होगा 34 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि 35 नंबर क्वेश्चन की ओर।
तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन।
35 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि India not a member of which of the following, यानी कि भारत निम्न में से किसका सदस्य नहीं है आपको बताना है। तो बहुत सारे बंदे यहाँ पे कंफ्यूज होगा मेरे भाई, क्योंकि क्वेश्चन ही ऐसा है। बहुत सारे बंदे जानता है कि एशियन का सदस्य नहीं है भारत, ऑप्शन भी नहीं दिया और नन ऑफ this भी दिया, तो बहुत सारे ज़्यादातर बंदे जो है वो नन ऑफ this करेगा, पर नन ऑफ this नहीं होगा मेरे भाई, ठीक है। और एक चीज़ बोल दो, सारे बंदे कॉमेंट में जय हिंद लिखो मेरे भाई, जोश लाओ थोड़ा, क्योंकि यार आपको पढ़ना है तभी फौजी बन पाओगे, ठीक है। तो जय हिंद लिखो सारे बंदे, और यार एक एक लाइक कर दो मेरे भाई वीडियो को, ठीक है। सारे बंदे मिलकर एक एक लाइक कर दो और कमेंट में जय हिंद लिखो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो एपिक होगा, ठीक है। भारत एशियन का भी हिस्सा नहीं है और एपिक का भी नहीं है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ही हो जाएगा 35 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 36 नंबर क्वेश्चन की ओर। 36 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि डाल लेक इन, यानी कि डाल लेक कहाँ है आपको बताना है। डाल झील जो है वो होगा भाई जम्मू एंड कश्मीर में होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए होगा 36 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 37 नंबर क्वेश्चन की ओर। 37 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Amnesty International has its headquarter, यानी कि एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो होगा भाई लंदन में होगा, ठीक है। और देखो यूएन यूनिसेफ जो होता है इसका मुख्यालय जो होता है वो न्यूयॉर्क में होता है, पर यूनेस्को का जो होता है वो पेरिस में होता है और यूनिसेफ का होता है न्यूयॉर्क, ठीक है। इसमें कंफ्यूज मत करना मेरे भाई। तो बढ़ते हैं हम 38 नंबर क्वेश्चन की ओर। 38 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Bansagar dam is built on which river, यानी कि बनसागर बांध किस नदी पर बना है, तो बनसागर बांध जो होगा वो सोन नदी पर बना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि black soil is best suit for the crops of, यानी कि काली मिट्टी किसके लिए प्रसिद्ध है, अनुकूल है, तो होगा कॉटन, यानी कि ऑप्शन सी होगा। 39 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 40 नंबर क्वेश्चन की ओर। 40 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following of the correct, निम्न में से कौन सा सही है आपको बताना है। तो निम्न में से जो होगा वो देखो ऑप्शन डी, यानी कि ऑल ऑफ the above, यानी कि सभी सही होगा, ठीक है। एयरफोर्स डे भी 8 अक्टूबर को होता है, navy day 4 December, national flag day 7 December, तो ये सारा होगा, यानी कि ऑप्शन डी होगा। 40 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 41 नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन यही पूछा है कि how many fundamental right are there, यानी कि भारत के संविधान के अनुसार कितना मौलिक अधिकार है। जैसे कि मैंने पहले ही ऑप्शन में डिस्कस किया है, तो 6 होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और भारत का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूट है, ये भी ध्यान रखना। भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा संविधान है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 42 नंबर क्वेश्चन की ओर। 42 नंबर क्वेश्चन पूछा है the speaker of Lok Sabha is elected by, यानी कि लोकसभा के सदस्य किसके द्वारा मतलब चुना जाता है, तो लोकसभा के सदस्य जो होगा वो मेंबर ऑफ लोकसभा के द्वारा चुना जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लें, इनको ऑप्शन डी होगा। 42 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 43 नंबर क्वेश्चन की ओर। 43 नंबर क्वेश्चन पूछा है the planning commission was set up in the year, यानी कि देखो प्लानिंग कमीशन का स्थापना कब किया गया था? तो होगा भाई 1950, यानी कि ऑप्शन बी होगा 43 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 44 नंबर क्वेश्चन की। 44 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following is a not a permanent member of security council, यानी कि निम्न में से कौन सा सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है आपको बताना है। तो सुरक्षा सदस्य का स्थायी सदस्य जो नहीं है वो होगा भाई जर्मनी होगा, ठीक है। मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, टोटल स्थायी सदस्य जो होता है वो 5 होता है, ठीक है, और नॉन स्थायी जो होता है वो 10 होता है, टोटल 15 होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और स्थायी सदस्य कौन कौन सा होता है मैं आपको बता देता हूँ। चाइना होता है, फ्रांस होता है, Russian Federation, the United Kingdom, the United State, ठीक है, ये 5 होता है स्थायी और 10 होता है अस्थायी, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। तो बढ़ते हैं 45 नंबर क्वेश्चन की ओर। 45 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which day is longest day in north hemisphere, यानी कि उत्तर गोलार्ध में कौन सा दिन सबसे लंबा होता है? तो होगा भाई 21 जून। और 23 सितंबर दिन और रात जो है वो एनुअली बराबर होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम 46 नंबर क्वेश्चन की ओर। 46 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which country is the largest produce of rubber in the world, यानी कि विश्व में सबसे ज़्यादा रबर उत्पन्न कौन सा देश करता है? तो होगा भाई थाईलैंड होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा। और इंडिया जो है वो चौथे नंबर पे है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और यूएसए जो होता है वो सबसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र का उत्पादन करता है। ग्रीनलैंड जो है वो सबसे बड़ा आइसलैंड है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और अफ्रीका में सबसे बड़ा डिजर्ट यानी कि रेगिस्तान मौजूद है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं 47 नंबर क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है कि what was the position in term of winning the total post in the India Olympic 2016, यानी कि भारत 2016 के ओलंपिक में कुल पदक के हिसाब से कितने नंबर पे था? तो होगा भाई 67, यानी कि 2 मेडल मिला था और 67 नंबर पे था। तो बढ़ते हैं हम 48 नंबर क्वेश्चन की ओर। 48 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is the currency of Saudi Arabia, यानी कि सऊदी अरब का करेंसी क्या है? तो होगा भाई रियल होगा, ठीक है। पाकिस्तान का भी रूपी होता है और बांग्लादेश का मतलब जो होता है वो टाका होता है, ठीक है, और नेपाल का भी रूपी होता है, ये ध्यान रखना। तो बढ़ते हैं हम 39 नंबर क्वेश्चन की ओर। और जो जो बंदे अभी तक लाइक नहीं किया यार, इस फौजी भाई का वीडियो को एक एक लाइक कर दो मेरे दोस्त, एक एक लाइक करते हुए जाना हर एक बंदा मेरे भाई, ठीक है। आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, एक लाइक नहीं करोगे तो क्या फ़ायदा मेरे भाई, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछा है कि with which ecosystem is Pandit Shiv Kumar Sharma related, यानी कि पंडित शिव कुमार शर्मा जो है वो किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो होगा संतूर होगा। सारोद जो होता है वो अमजद अली खान के साथ संबंधित है। सितार जो होता है वो रविशंकर के साथ, तबला जो होगा वो जाकिर हुसैन के साथ संबंधित होगा, ठीक है। और इस समय मेरा व्यूज़ थोड़ा डाउन जा रहा है, तो मैं हर एक बंदे का हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूँ यार प्लीज़ हर एक बंदा एक एक व्हाट्सअप ग्रुप में बस शेयर करो, ज़्यादा नहीं मैं बोलूँगा, एक एक शेयर करो, एक एक लाइक करो, ठीक है। अगर आपको मेरे साथ पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन दबा देना मेरे भाई, वरना आप मेरे वीडियो मिस कर सकते हो। हर शाम 8 बजे आ जाना याद करके। तो 50 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which air to air missile, तो यानी कि एयर टू हवा से हवा मिसाइल कौन सा है? तो एयर टू एयर मिसाइल जो होता है वो अस्त्रा होता है। नाग जो होता है वो एंटी टैंक होता है। त्रिशूल जो होता है वो सरफेस टू एयर होता है। पृथ्वी जो होता है वो सरफेस टू सरफेस होता है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा वीडियो खत्म होता है। तो वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करना और प्लीज़ यार हर एक बंदा बिना शेयर किए हुए मत जाना मेरे भाई, ठीक है। और हर रोज़ अगर आप मेरे साथ पढ़ना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आज मैं आपसे विदा लेता हूँ, मिल जाएंगे कल नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।